बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और बिल्कुल मज़े में होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं community guideline strike जो मिलता है, कुछ Common Mistakes हम करते हैं अपने uh, जो YouTube पे जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो उसके जो टाइटल है उस टाइटल में हम कुछ इस तरह के कीवर्ड्स इंक्लूड कर लेते हैं जिसकी वजह से हमारा जो वीडियो है वो पहले तो एज रिस्ट्रिक्टेड हो जाता है, उसके बाद जो हमें community guideline strike मिल जाता है। हालांकि उस वीडियो में अगर कुछ ऐसा है भी नहीं, कम्युनिटी गाइडलाइन के ख़िलाफ़ कुछ ऐसा है भी नहीं, तब भी हमें स्ट्राइक मिल जाता है। तो वो क्या है, कुछ Common Mistakes हम करते हैं। सो गाइज़, वीडियो को आपने पूरी देखनी है। आ, मैं आपको पूरी डिटेल से बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि कौन कौन से ऐसे वर्ड्स है जिसको आपने इंक्लूड नहीं करना अपने टाइटल्स में, ठीक है। सो गाइज, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। सो गाइज, चलो शुरू करते हैं। हेलो गाइज, मेरा नाम है Touseef Ijaz और आप देख रहे हैं Touseef Ijaz YouTube channel. So guys, छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइज, यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप वीडियो अपलोड करते हैं YouTube पे तो गाइज आपकी जो वीडियो है वो पहचानी जाती है आपके वीडियो टाइटल से, आपके वीडियो मोस्टली टाइटल से पहचानी जाती है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन और टेक्स्ट को देखा जाता है। लेकिन सबसे पहला जो पॉइंट है वो है टाइटल। सो गाइज, अगर आपने टाइटल में कुछ इस तरह से वर्ड्स यूज़ किए हैं, यानी कि लाइव पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड या कोई पी एस एल या जितने भी लीग्स चल रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग उस पर वीडियो बना के दे देते हैं, ठीक है, अपलोड कर लेते हैं। सो गाइस, कोई भी लीग पे, कोई भी मैचेस पे या कोई भी फुटबॉल का मैच है या कोई भी क्रिकेट चल रही है, उसके रिलेटेड अगर आप कोई कंटेंट बनाते हैं और उसमें इंक्लूड करते हैं लाइव, तो इसका मतलब ये है कि आप लाइव वो मैच दिखा रहे हो। अगर आपने वीडियो में हालांकि नहीं भी दिखाया होता, आप वीडियो में सिर्फ इंफॉर्मेशन ही देते हैं, लेकिन आपने वहाँ पर लिखा है लाइव, तो गाइस ये स्पम कैटेगरी में आता है, डिसेप्टिव प्रैक्टिसेस के जो हिस्से में आता है। सो गाइज, यहाँ पे आपको मिलेगा community guideline strike. So next आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अपने टाइटल में, डिस्क्रिप्शन या टेक्स्ट में आपने इंक्लूड किया है हैक वर्ड को, यानी कि हैक मतलब ये है कि आप किसी भी सिक्योरिटी के बाईपास का आप बता रहे हो कि किस तरह से एक सिक्योरिटी को तोड़ा जा सकता है, किस तरह से हम वाईफाई को हैक कर सकते हैं, किस तरह कंप्यूटर को हैक कर सकते हैं, कंप्यूटर का पासवर्ड किस तरह हैक कर सकते हैं। सो गाइस, इस तरह की जो वीडियोस होगी उस पर आपको community guideline strike अगर इनिशियल में नहीं आया तो लास्ट में आपको आएगा, यानी कि आपके जब आपका जो चैनल है वो जब ग्रो करने लगेगा तो आपकी जो वीडियोस है वो एक एक जो है वो देखी जाती है। सो गाइज, अगर आपके किसी भी वीडियो पे, यानी कि अगर इस तरह का कोई आपने लिखा हुआ है कि हैक वाईफाई या how to hack wifi, तो उस पर आपको community guideline strike मिलेगा। क्योंकि गाइस यहाँ मेरा एक्सपीरियंस रहा है, यानी कि ऐसा हो जाता है कि मैंने अगर वीडियो अपलोड की तो इनिशियल में वो जो यूट्यूब है वो मेरे जो वीडियो है उसको एज रेस्ट्रिक्टेड कर देता है। अगर आप अपील करते तो तब भी वो रिजेक्ट हो जाता है और आपकी जो वीडियो है वो आपने अपलोड की है hack how to hack WiFi, तो उस पर क्या होता है आपके जो कंटेंट है वो एज रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है। लेकिन कुछ मंथ बाद जब आपका चैनल ग्रो करने लग जाता है तो उसके बाद आपकी जो वीडियोज़ है वो देखी जाती है, यूट्यूब उसको रिव्यू करता है। तो इस वजह से क्या होता है कि आपको एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक जो है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि आपने इस तरह से कोई भी वीडियो नहीं बनानी जिसमें आप कह रहे हो कि काइन मास्टर का जो लोगो है, ठीक है, उस तरह उसको किस तरह रिमूव करें, जो वाटर मार्क है उसको किस तरह रिमूव करें, या जितने भी सॉफ्टवेयर्स है उसका क्रैक वर्जन किस तरह डाउनलोड करें, या फुल वर्जन सॉफ्टवेयर किस तरह डाउनलोड करें। तो गाइस इस तरह से कोई भी वीडियो आपने नहीं बनानी, क्योंकि जो यहाँ पे आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिलेगा वो उसी कंपनी के तरफ से आपको रिपोर्ट किया जाएगा और तभी आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिलेगा। सो गाइस आपने इस तरह से कोई भी वीडियो नहीं बनानी जिसमें आप कहें कि how to यानी कि how to download full version of KineMaster, ठीक है, या काइन मास्टर का जो है आपने वाटरमार्क किस तरह रिमूव करना है, साइबर लिंक जो एक वेब एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर भी है, तो उसको आप फ्रीली किस तरह यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस इस तरह से कोई भी आपने जो है कंटेंट नहीं बनाने। नेक्स्ट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि आपने यूट्यूब के जो यूट्यूब के ख़िलाफ़ आपने इस तरह से वीडियोस नहीं बनानी कि how to get subscriber, how to get मतलब कि यही यानी कि अगर आप ऐसा कह रहे हो कि how to get thousand subscriber और यहाँ पे अपनी वीडियो में आप किसी दूसरे थर्ड पार्टी जो वेबसाइट है उसको इंक्लूड कर रहे हो, ठीक है, या आप कह रहे हो कि how to get free views, ठीक है, तो इस तरह से अगर आपने वीडियोस बनाई है यूट्यूब कीवर्ड से रिलेटेड तो उसमें आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करना है और अपने लैंग्वेज को बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना है अपने वीडियो में। अगर आपने इस तरह से कोई कहा कि उस आ, मतलब कि यूट्यूब पे व्यू व्यूज़ किस तरह लाए जाए फ्रीली, ठीक है, और आप एक वेबसाइट का बता रहे हो कि उस वेबसाइट पे जाए वहाँ पे जो है आप सब फॉर सब करें या व्यू फॉर व्यू करें, ठीक है, या क्रेडिट जमा करें उसके बाद अपने वीडियोस पे व्यू लाए। तो गाइज इस तरह की जो जितनी भी वीडियोस होती हैं इस इस वजह से मेरा एक चैनल जो है वो टर्मिनेट किया गया था टू थाउजेंड एटीन में। सो मैं आपको भी कहना चाहता हूँ कि आप इस तरह की कोई भी वीडियो ना बनाएं यूट्यूब कीवर्ड से रिलेटेड, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आपने अटैक या इसी तरह एक्सप्लोड या इसी तरह बम वगैरह इसी तरह की जो कीवर्ड्स है वो अपने टाइटल और डिस्क्रिप्शन वगैरह में इंक्लूड ना करें, क्योंकि इससे भी क्या होगा आपको एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिलेगा। पहले तो आपको वार्निंग दी जाती है, लेकिन वो भी बहुत बुरा लगता है जब आपकी चैनल पे वो वार्निंग मौजूद होती है तो वो बुरा लगता है। तो इस वजह से मैं यही आपको सजेस्ट करूंगा कि इस तरह से कीवर्ड से अपने आप को बचाए, क्योंकि आपका जो चैनल है, अगर आप चैनल पे काम कर रहे हो तो मतलब ये है कि आप ट्वेंटी फोर आवर्स अपने चैनल को दे रहे हो, ठीक है, अपने ट्वेंटी फोर आवर्स आप चैनल पे लगा रहे हो। तो अगर आपका चैनल यानी कि सेफ रहे तो अच्छा है, क्योंकि आपके आपका जो सारा टाइम है वो उस पर लग रहा है। सो, यहाँ पे गाइज और बाकी जो Common Mistakes है, यानी कि आपने खून खराबा इस तरह कोई भी चाकू वगैरह नहीं दिखाना अपने वीडियोस में। सो, ये Common Mistakes है जो यूट्यूब ने ऑलरेडी बताए हैं आपको कि इस तरह से आ, मतलब अपने यूट्यूब से किसी भी और थर्ड पार्टी वेबसाइट या एप्लीकेशन पे आपने ट्रैफिक को नहीं करना कन्वर्ट। अगर आप कन्वर्ट करते हो तो तब भी आपको एक community guideline strike मिल सकता है। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और हेल्पफुल लगी होगी। तो गाइज अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपके जहन में कोई भी कमेंट, कोई भी आपके जहन में टॉपिक है या आपको कोई प्रॉब्लम है, इशू है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैं उस पर आपको वीडियो बना के दूंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए वो मसला। सो गाइज मिलते हैं नई वीडियो के साथ, आपसे इजाज़त चाहता हूँ, खुदा हाफिज़।